हेलो दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद शफीक, आप देख रहे हैं MD plus YouTube channel. तो दोस्तों आज मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूं जनरल टिकट के बारे में। जी हां दोस्तों, चाहे आप उसको जनरल टिकट बोल लीजिए, चाहे आप उसको चालू टिकट बोल लीजिए, कुछ लोग उसको जनरल टिकट बोलते हैं और कुछ लोग उसको चालू टिकट बोलते हैं। तो दोस्तों आज मैं इस वीडियो में यही बताऊँगा कि आप जनरल टिकट को अपने मोबाइल फ़ोन से कैसे बुक कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, आपको लाइन लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है, अब आप अपने फ़ोन से ही जनरल और चालू टिकट को बुक कर सकते हो। तो अगर आपको जानना है कि जनरल टिकट या प्लेटफॉर्म टिकट अपने मोबाइल फ़ोन से कैसे बुक कर सकते हैं, तो आप इस वीडियो को एंड तक देखते रहिए। हम इस वीडियो में आपको कम्प्लीटली समझा देंगे कि आपको अपना जनरल टिकट या चालू टिकट या प्लेटफॉर्म टिकट कैसे बुक करना है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं करूंगा आपसे एक रिक्वेस्ट, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो को शेयर कर दीजिए। तो हमें सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं, अगर आपके पास आईआरसीटीसी का ऐप है तो आप उसको ओपन कर लीजिए और उसको ओपन करने के बाद जैसे ही आप उसको ओपन करेंगे आपके पास ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। तो आप यहाँ पे UTS ticket पे क्लिक करेंगे तो आपको सीधा यहाँ से प्ले स्टोर पे रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा। तो आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हो। अगर आप आईआरसीटीसी का ऐप नहीं यूज़ करते हैं तब भी आप UTS एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हैं। इसको जाके आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए और इसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, आप वहाँ से भी इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए मैं अपना UTS एप्लीकेशन ओपन कर लेता हूँ। आप जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पे UTS है, मैं इसको ओपन करता हूँ। जैसा कि हमने इसको डाउनलोड कर लिया है तो आप देख सकते हैं जैसे आप इसको ओपन करेंगे आपके पास कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। आपको यहाँ पे आप देख सकते हो ऊपर लिखा है लॉगिन, आपको लॉगिन पे क्लिक करना है। आप जैसे ही लॉगिन पे क्लिक कर देंगे तो आपके पास कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। अगर आपके पास UTS का लॉगिन आईडी पासवर्ड पहले से है तो आप इसको लॉगिन कर लीजिए। वैसे अगर आप इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो आपके पास UTS का यूज़र आईडी पासवर्ड तो होगा नहीं, तो आपको यहाँ पे रजिस्टर्ड पे क्लिक करना है। चलिए मैं रजिस्टर पे यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। तो हम जैसे ही रजिस्टर पे क्लिक कर देंगे हमारे पास कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे आने के बाद हमें सबसे ऊपर मोबाइल नंबर डालना है। उसके बाद यहाँ पे हमें अपना नाम डाल देना है। नाम डालने के बाद यहाँ पे हमसे पासवर्ड पूछा जा रहा है, तो हमें पासवर्ड पे और कंफर्म पासवर्ड पे दोनों जगह सेम पासवर्ड डाल देना है। तो पासवर्ड कैसे डालना है आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, आपको एक पासवर्ड शो हो रहा होगा, आपको वैसे ही पासवर्ड उसी टाइप का बना लेना है। पासवर्ड डालने के बाद यहाँ पे हमें जेंडर सेलेक्ट करना है। जेंडर सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे हमें अपनी डेट ऑफ बर्थ डालनी है, जो भी हमारी डेट ऑफ बर्थ है। तो चलिए यहाँ पे मैं अपनी डिटेल फटाफट फिल कर देता हूँ, उसके बाद आगे मैं आपको बता देता हूँ आपको आगे क्या करना है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने अपनी सारी डिटेल फिल कर दी है। अब यहाँ पे हमें I accept the यहाँ पे जो बॉक्स बना हुआ है यहाँ पे हमें टिक लगा देना है। टिक लगाने के बाद यहाँ पे हमें जनरेट ओटीपी पे क्लिक करना है। चलिए मैं यहाँ पे जनरेट ओटीपी पे क्लिक कर देता हूँ।
तो आप जैसे ही जनरेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे आपके पास कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। तो आप देख सकते हैं आपके पास एक रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे ओटीपी आएगा। जो आपने नंबर डाला है अभी स्टार्टिंग में उस नंबर पे एक ओटीपी आएगा। वो ओटीपी यहाँ पे आपको चार अंकों का ओटीपी डाल देना है। ओटीपी डालने के बाद आपको सबमिट पे क्लिक करना है। चलिए मैं यहाँ पे सबमिट पे क्लिक कर देता हूँ। आप जैसे ही सबमिट पे क्लिक कर देंगे आपके पास कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है रजिस्टर्ड सक्सेसफुल। तो अभी यहाँ पे हमें ओके पे क्लिक कर देना है। चलिए मैं ओके पे क्लिक कर देता हूँ। दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे पास एक एसएमएस भी आ चुका है UTS टिकट की तरफ से कि आपका जो अकाउंट है वो रजिस्टर्ड हो चुका है, आप इसको लॉगिन कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ आपको अब लॉगिन कैसे करना है। तो आपको लॉगिन करने के लिए अपना UTS एप्लीकेशन ओपन करना है। चलिए मैं अपना UTS एप्लीकेशन ओपन करता हूँ। आप जैसे ही अपना UTS एप्लीकेशन ओपन करेंगे आपके पास फिर से एक ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको लॉगिन पे क्लिक करना है। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डालना है। जो भी आपने मोबाइल नंबर पे, जिस मोबाइल नंबर पे अपना अकाउंट रजिस्टर्ड किया वो मोबाइल नंबर यहाँ पे डाल देना है। और मोबाइल नंबर डालने के बाद नीचे आपको यहाँ पे पासवर्ड में आपने जो पासवर्ड बनाया था वो पासवर्ड यहाँ पे डाल देना है। जैसे कि मैं अपना पासवर्ड डाल देता हूँ यहाँ पे। तो मोबाइल नंबर और पासवर्ड डालने के बाद आपको यहाँ पे login if already registered पे क्लिक कर देना है। चलिए मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। तो आप देख सकते हैं जैसे ही आप लॉगिन हो जाएंगे आपके पास कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा फिर से। यहाँ पे आप देख सकते हैं सबसे ऊपर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा बुक टिकट का। आपको यहाँ पे बुक टिकट पे क्लिक करना है। आप जैसे ही बुक टिकट पे क्लिक कर देंगे आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है नॉर्मल बुकिंग। आपको यहाँ पे नॉर्मल बुकिंग पे क्लिक करना है। अगर आपको अपना जनरल या चालू जो भी कह लीजिए, अगर आपको वो वाला टिकट बुक करना है तो आप यहाँ पे क्लिक कीजिए। अगर आपको प्लेटफॉर्म टिकट बुक करना है तो आप यहाँ पे क्लिक कीजिए। तो वैसे अभी मैं प्लेटफॉर्म टिकट नहीं बुक करने वाला हूँ, अभी मैं आपको जनरल टिकट बुक करके दिखा देता हूँ। तो चलिए मैं यहाँ पे नॉर्मल बुकिंग पे क्लिक कर देता हूँ। तो हम जैसे ही नॉर्मल बुकिंग पे क्लिक करेंगे हमारे पास कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे दो टिकट बुक करने का ऑप्शन आ रहा है। एक आ रहा है बुक एंड ट्रेवल पेपरलेस और दूसरा यहाँ पे बुक एंड प्रिंट पेपर। तो अगर आप खुद ट्रेवल करना चाहते हैं, आपके पास फ़ोन है, उसी फ़ोन में आप बुक करना चाहते हैं तो आप जो है बुक एंड ट्रेवल पेपरलेस पे क्लिक करके अपना टिकट बुक कर सकते हैं। लेकिन अगर आप किसी और के लिए टिकट बुक कर रहे हैं, आप नहीं ट्रैवल करना चाहते हैं, तो आपको यहाँ पे बुक एंड प्रिंट पेपर पे क्लिक करना है और टिकट बुक करके उसको आप प्रिंट निकाल के दे दीजिए, तभी वो ट्रैवल कर पाएगा। तो चलिए मैं यहाँ पे दोनों में एक एक बार बुक करके दिखा देता हूँ। तो हम यहाँ पे पहला वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेते हैं। तो हम पहला वाला ऑप्शन जैसे ही सेलेक्ट कर लेंगे तो यहाँ पे हमारे पास कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे हमारे पास जो भी स्टेशन आसपास में होगा वो ऑटोमेटिक यहाँ पे आ जाएगा, उसको हमें सेलेक्ट कर लेना है केवल। नीचे हमें यहाँ पे डालना पड़ेगा, जिस स्टेशन तक हमें जाना है वो स्टेशन यहाँ पे डालना पड़ेगा। तो चलिए मैं यहाँ पे दिल्ली डाल देता हूँ। उसके बाद तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे शिवनगर तो हमारा पहले से ऑटोमेटिक ही आ गया था, उसको हमने सेलेक्ट कर लिया था। लेकिन हमें नीचे वाले मतलब यहाँ पे कहाँ तक हमें जाना है वो चीज़ हमें यहाँ पे खुद से डालना पड़ेगा। तो जैसा कि हमने यहाँ पे दिल्ली डाल दिया है, तो अभी यहाँ पे हमें डन पे क्लिक करना है। चलिए मैं यहाँ पे डन पे क्लिक करता हूँ।
तो हम जैसे ही डन पे क्लिक कर देंगे तो हम जैसे ही डन पे क्लिक करेंगे यहाँ पे हमारे सामने कुछ रूट आ जाएंगे। तो यहाँ पे हमसे पूछा जाएगा कि हमें किस रूट से जाना है। तो जिस रूट से भी हमें जाना है वो रूट से यहाँ पे हमें सेलेक्ट कर लेना है। तो चलिए हमें जिस रूट से जाना है वो रूट से मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ। आपको भी जिस रूट से जाना होगा वो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिए। तो हम जैसे ही रूट सेलेक्ट करके आगे बढ़ेंगे हमारे पास कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे आने के बाद आप देख सकते हैं अडल्ट लिखा हुआ है। अडल्ट पे हमें सेलेक्ट करना है कि हमें कितना टिकट चाहिए। तो जितना टिकट आपको चाहिए वो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं चाइल्ड लिखा हुआ है। अगर आपके पास बच्चे हैं तो आप यहाँ पे बता दीजिए आपके पास कितने बच्चे हैं, वरना आप इसको छोड़ दीजिए। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं लिखा हुआ है ट्रेन टाइप। तो ट्रेन टाइप में आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है सुपर फास्ट। अगर आप सुपर फास्ट सेलेक्ट कर लेंगे तो आप उस रूट पे किसी भी ट्रेन पे सफ़र कर सकते हैं। उसके बाद आप नीचे देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है आर वॉलेट, यानी कि रेलवे वॉलेट। तो अगर आपके रेलवे वॉलेट में पैसा है तो आप जो है इसी पे रहने दीजिए, वरना आप यहाँ पे क्लिक करके आप यहाँ पे चेंज कर दीजिए इसको। आप debit card, credit card, net banking या यूपीआई जो भी है यहाँ पे आप ये सेलेक्ट कर लीजिए ताकि आपको पेमेंट करने में आसानी हो जाए। तो चलिए मैं यहाँ पे डेबिट कार्ड नेट बैंकिंग वाला ऑप्शन चूज़ कर लेता हूँ। अभी हमें यहाँ पे ओके पे क्लिक करना है। चलिए मैं ओके पे क्लिक कर देता हूँ। तो हम जैसे ही ओके पे क्लिक करेंगे आप देख सकते हैं यहाँ पे पूरी डिटेल हमारी आ चुकी है। शिवनगर से दिल्ली, दिल्ली से यहाँ पे आप जो भी है यहाँ पे इसका जो रूट है लखनऊ से कानपुर गाज़ियाबाद बताया जा रहा है कि आप इस रूट से आपको लेके जाया जाएगा। तो अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे एक सौ पंचानवे रुपये हमसे लिया जा रहा है। अभी मैं यहाँ पे बुक टिकट पे जैसे ही क्लिक करूँगा, चलिए मैं बुक टिकट पे क्लिक करके आपको दिखा देता हूँ। दोस्तों मैं वैसे आपको बता दूं ये जो पेपरलेस वाला ऑप्शन है ये आप प्लेटफॉर्म पे रहेंगे तभी ये ठीक तरीके से काम करेगा, अदरवाइज ये ठीक तरीके से नहीं काम करेगा। तो अगर आप प्लेटफॉर्म पे नहीं हैं, आप अपने घर पे हैं या आप किसी दूर दराज जगह पे हैं, आप प्लेट आपके आस पास में कोई प्लेटफॉर्म नहीं है, तो आप जो है इसको मत सेलेक्ट कीजिए, आप प्रिंट वाला जो ऑप्शन है उसको सेलेक्ट कर लीजिए। तो चलिए अगर आप यहाँ पे स्टेशन पे हैं और आप पेपरलेस वाला बुक करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे बुक टिकट पे क्लिक करना है और अपनी पेमेंट कर देनी है और आपका टिकट जो है आपके फ़ोन में आ जाएगा, ठीक है। तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ आपको जो दूसरा वाला ऑप्शन है उससे कैसे टिकट बुकिंग करना है। तो आपको इस पेज पे आ जाएंगे, ठीक है। इस पेज पे आने के बाद तो चलिए मैं यहाँ पे बुक एंड प्रिंट पेपर पे क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पे आपको कोई भी स्टेशन ऑटोमेटिक नहीं आएगा, यहाँ पे आपको अपना स्टेशन सेलेक्ट करना पड़ेगा। तो चलिए मैं यहाँ पे अपना स्टेशन सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने लखनऊ ऊपर डाला है, नीचे हमने दिल्ली डाल दिया है, यानी कि हमें लखनऊ से दिल्ली तक जाना है। तो अभी हम यहाँ पे डन पे क्लिक कर देते हैं। तो फिर से वही सिस्टम वही ऑप्शन आ जाएगा। हमारे पास यहाँ पे दो रूट आ रहा है, ठीक है। एक है यहाँ पे आलमनगर मुरादाबाद गाज़ियाबाद, दूसरा है कानपुर सेंट्रल गाज़ियाबाद। तो जो भी रूट से आप जाना चाहते हैं वो रूट यहाँ पे आप सिलेक्ट कर लीजिए। जैसे कि मैं यहाँ पे पहला वाला रूट सिलेक्ट कर लेता हूँ।
तो हम जैसे ही रूट सेलेक्ट कर लेंगे हमारे पास फिर से यहाँ पे हमारी डिटेल पूछी जाएगी जो भी है। उसके बाद सारा कुछ यहाँ पे हमें डालने के बाद हमें यहाँ पे पेमेंट मेथड सेलेक्ट करना है। पेमेंट मेथड सेलेक्ट करने के बाद हमें यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देना है।
तो हम जैसे ही ओके पे क्लिक कर देंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो भी हमारा अमाउंट है वो यहाँ पे शो हो जाएगा। तो यहाँ पे हमें फिर से सेम वही प्रोसेस करना है, हमें बुक टिकट पे क्लिक करना है। तो आप देख सकते हैं जैसे हमने बुक टिकट पे क्लिक किया है तो यहाँ पे हमारा जो पेमेंट पेज है वो खुलने वाला है।
तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे सामने पेमेंट पेज ओपन हो गया है। हमारे सामने तीन ऑप्शन दिए गए हैं, पेटीएम है, मोबीक्विक है, फ्री चार्ज है। तो यहाँ पे हम किसी भी वॉलेट पे अगर क्लिक करके मेक पेमेंट पे क्लिक करेंगे तो आगे बढ़ने के बाद हमें जो है नेट बैंकिंग, डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड का ऑप्शन मिलेगा। ये मैं यहाँ पे पेटीएम सेलेक्ट कर लेता हूँ, उसके बाद यहाँ पे मेक पेमेंट पे क्लिक करता हूँ।
तो आप देख सकते हैं जैसे ही आपने मेक पेमेंट पे क्लिक किया तो यहाँ पे आपके पास net banking, debit card, credit card का सारा ऑप्शन खुल चुका है। तो अगर आपके पास डेबिट कार्ड है तो आप डेबिट कार्ड से पेमेंट कर दीजिए। अगर आपके पास भीम यूपीआई है तो आप उससे पेमेंट कर दीजिए। अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड है तो आप उससे कर दीजिए। अगर आपके पास नेट बैंकिंग है तो आप उससे कर दीजिए। तो अगर आपके पास पेटीएम वॉलेट है तो आप पेटीएम वॉलेट से कर दीजिए। तो जो भी आपके पास हो डिटेल वो आप कर दीजिए। जैसे कि हमारे पास पेटीएम वॉलेट है, मैं पेटीएम वॉलेट से कर देता हूँ।
तो हमने यहाँ पे पेटीएम से पेमेंट कर दिया और हमारा टिकट भी बुक हो गया है। लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दूं, UTS एप्लीकेशन में टिकट बुक होने के बाद जो पेज आता है वहाँ पे UTS ने स्क्रीन रिकॉर्ड करने का परमिशन के लिए अलाउ नहीं किया है। इस वजह से यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्ड नहीं हो पाई है, इस वजह से मैं आपको नहीं दिखा सकता। लेकिन हमारे पास एक मैसेज आया है UTS की तरफ से, मैं उसको स्क्रीन पर डाल दूंगा, आप उसको देख लेना।
उसके बाद दोस्तों मैं आपको बता दूं, आप जैसे ही पेमेंट कर दोगे आपके स्क्रीन पे आपका टिकट शो हो जाएगा। आपको वो टिकट प्रिंट कर लेना है और जो ट्रेवल करने वाला है वो प्रिंट निकाल को उसको दे देना है ताकि वो आराम से ट्रेवल कर सके। अब चलिए दोस्तों मैं आपको बता दूं, आप दोबारा से एप्लीकेशन में जाके अपना टिकट कहां पे चेक कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों हमें यहां से सारा कुछ बैक कर देना है और हमें UTS का होम पेज पे आ जाना है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं अभी मैं UTS के होम पेज पे आ चुका हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है बुकिंग हिस्ट्री। हमें बुकिंग हिस्ट्री पे क्लिक करना है। हम जैसे ही बुकिंग हिस्ट्री पे क्लिक कर देंगे हमारे सामने हमारा टिकट शो हो जाएगा। देख सकते हैं ये हमारा टिकट है जो हमने बुक किया था।
तो दोस्तों बस यही है सिंपल सा आसान सा तरीका कि आप अपने जनरल टिकट और प्लेटफॉर्म टिकट कैसे बुक कर सकते हैं। बस जैसे हमने आपको जनरल टिकट बुक करके दिखाया, आपको ऐसे ही अपना प्लेटफॉर्म टिकट भी बुक करना है। तो अगर आपका कोई भी डाउट हो, कोई भी सवाल हो, आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई दे दूंगा। और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा दोस्तों, और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन पर भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि दोस्तों जैसे ही मैं कोई ऐसी यूजफुल जानकारी की वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। चलिए फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। ओके दोस्तों, थैंक यू वीडियो देखने के लिए।